यदि Kashmir का शाब्दिक अनुवाद किया जाए तो इसका अर्थ है पानी से सूखी हुई भूमि का पानी। इस अवधि के दौरान बौद्ध धर्म Kashmir में फैल गया और कुषाणों के अधीन फला फूला। कनिष्क के शासनकाल के दौरान तीसरी बौद्ध संगीति Kashmir में हुई थी, जिसे छवीं शताब्दी के चीनी यात्री ह्वेन त्सांग ने प्रमाणित किया है। लेकिन इस क्षेत्र में हिंदू धर्म का बोलबाला रहा। सातवीं शताब्दी ईस्वी में करकोटा नामक राजवंश की स्थापना हुई, जिसकी आधारशिला दुर्लभ वर्धन ने रखी थी। इस वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक ललितादित्य मुक्तापीड़ था, जिसने Kashmir में विश्व प्रसिद्ध सूर्य मंदिर मार्तंड का निर्माण करवाया था। आठ सौ पचपन ई में करकोटों को उत्पलों द्वारा पूरक बनाया गया। इस वंश का सबसे महत्वपूर्ण शासक अवंती वर्मन था। उन्होंने Kashmir को पूरी तरह से राजनीतिक और आर्थिक अव्यवस्था से बचाया, जिसमें Kashmir उनके पूर्ववर्तियों के शासन के दौरान गिर गया था। गुप्त विधवा रानी दिद्दा ने 1003 ईस्वी तक Kashmir पर शासन किया, जब लोहारा राजवंश ने सत्ता संभाली। Kashmir का अंतिम हिंदू शासक उदयन देव था। उनकी प्रमुख रानी कोटा रानी राज्य की वास्तविक शासक थीं। तेरह सौ उनतीस में उनकी मृत्यु के साथ Kashmir में हिंदू शासन समाप्त हो गया और इस तरह Kashmir में सुल्तान शमास उद्दीन के अधीन मुस्लिम शासन स्थापित हुआ, जिसके राजवंश ने 222 वर्षों तक घाटी पर शासन किया। 1819 में रणजीत सिंह ने Kashmir पर कब्जा कर लिया और उसे अपने सिख साम्राज्य का हिस्सा बना लिया। सिखों और रणजीत सिंह के बीच हुए दो एंग्लो सिख युद्धों के परिणाम स्वरूप Kashmir में सिख संप्रभुता पूरी तरह से समाप्त हो गई। अंग्रेजों ने अमृतसर की संधि के तहत 75 लाख रुपए की राशि पर Kashmir गुलाब सिंह को दे दिया। उसने लद्दाख पर कब्जा करके अपना क्षेत्र बढ़ाया। अठारह में गुलाब सिंह की मृत्यु हो गई और उनकी जगह रणबीर सिंह अठारह सौ सत्तावन अठारह को नियुक्त किया गया। दो अन्य महाराजा प्रताप सिंह अठारह सौ पैंतीस उन्नीस सौ पच्चीस और हरि सिंह ने उत्तराधिकार में शासन किया। महाराजा श्री हरि सिंह 1925 में सिंहासन पर बैठे। महाराजा श्री हरि सिंह 1950 तक राज्य पर शासन करना जारी रखा। 1932 में Kashmir की पहली राजनीतिक पार्टी ऑल जम्मू और Kashmir मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का गठन शेख अब्दुल्ला द्वारा किया गया था। बाद में उन्नीस सौ उनचास में पार्टी का नाम बदलकर नेशनल कॉन्फ्रेंस कर दिया गया और यह आज भी Kashmir में एक प्रमुख राजनीतिक दल बनी हुई है। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय स्वतंत्रता के बाद Kashmir रियासत के शासक महाराजा हरि सिंह ने भारत या पाकिस्तान में शामिल होने से इनकार कर दिया।
जब अगले वर्ष पाकिस्तान ने Kashmir पर आक्रमण किया तो Kashmir के शासक ने भारत सरकार से मदद मांगी और Kashmir को भारत के अधीन करने पर सहमति व्यक्त की। 1956 में Kashmir को एक नए संविधान के तहत भारतीय संघ में एकीकृत किया गया। हालांकि पीओके Kashmir अभी भी पाकिस्तान के अवैध कब्जे में है। 1970 और 1980 के दशक की शुरुआत में Kashmir पर्यटकों के लिए स्वर्ग था। हालांकि 1980 और 1990 के दशक के दौरान गड़बड़ी के कारण Kashmir में पर्यटन में गिरावट आई। स्थिति में सुधार हुआ है और उम्मीद है कि Kashmir में शांति लौटेगी, जिसके बाद पर्यटक इसके खूबसूरत पार्कों, रोलिंग मीडोज, शानदार पहाड़ों और सुंदर स्थलों को पुरानी यादों के साथ याद करते हैं। कैसा लगा हमारा यह पहला फैक्ट कमेंट में ज़रूर बताएं और लाइक का बटन दबाएं। साथ ही भारत के किसी भी राज्य की सटीक एवं फैक्ट आधारित इंफॉर्मेशन के लिए फैक्ट ऑन एफ नेचर यानी हमें सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।